Hello everyone, how are you. Last हम लोगों ने अमालगमेशन का चैप्टर रिवाइज किया था और होप कि आप लोगों के लिए वो यूज़फुल रहा होगा। अमालगमेशन और इंटरनल RECONSTRUCTION, अ, बेसिकली एग्जाम में ऑल्टरनेटिव रहते हैं जनरली, मतलब एक बार अमालगमेशन का क्वेश्चन रहता है तो एक बार इंटरनल RECONSTRUCTION का क्वेश्चन रहता है, और इंटरनल RECONSTRUCTION कंपैरेटिवली अमालगमेशन से ज़्यादा ईजी है और एंट्री बेस्ड है। तो अमालगमेशन जो है वो क्या है, बेसिकली एक्सटर्नल RECONSTRUCTION है, जिसमें एक कंपनी किसी दूसरी कंपनी के साथ मिलके अपने आप को क्या करती है, रिकंस्ट्रक्ट करती है। जबकि इंटरनल RECONSTRUCTION में क्या होता है, कंपनी खुद से रिकंस्ट्रक्ट होती है, इंटरनली सेल्फ RECONSTRUCTION है। जैसा कैसे होता है कि हम लोगों के मकान में अगर क्रैक्स आ जाए तो हम लोग उन क्रैक्स को क्या करते हैं, फिल कर देते हैं। वैसे ही अगर किसी कंपनी में बहुत ज़्यादा हैवी लॉसेस के क्रैक्स आ जाएं तो उनको अपने को प्रॉफिट से क्या करना है, फिल करना है। That process is known as internal RECONSTRUCTION, which is also known as capital reduction. तो इसको हम लोग कैपिटल रिडक्शन भी बोलते हैं। होता क्या है देखो, प्रॉफिट की वजह से कैपिटल अप्रिशिएट होती है और, अ, लॉसेस की वजह से कैपिटल क्या होती है, लॉस्ट हो जाती है। तो एक छोटा सा एग्जांपल देके इस बात को समझा सकता हूं। जैसे मान लो एक स्मॉलेस्ट बैलेंस शीट लेते हैं, ठीक है। हमने हंड्रेड रुपीस के, अ, कैपिटल से बिजनेस स्टार्ट किया, तो अपनी हंड्रेड रुपीस की कैपिटल हो गई और उसके सामने हंड्रेड रुपीस का अपना क्या हो गया, कैश हो गया, ठीक है। इससे हम लोगों ने क्या किया, स्टॉक परचेज कर लिया और फिर इसको हम लोगों ने वन फिफ्टी में क्या किया, वापस सेल कर दिया। तो यहाँ पे आपका प्रॉफिट लॉस क्रिएट हो गया फिफ्टी रुपीस का। अब सोचो कि अगर मान लो ये कंपनी या बिजनेस आज लिक्विडेट हो जाए तो कंपनी के जो इक्विटी शेयर होल्डर्स हैं उनके लिए अवेलेबल अमाउंट कितना है, वन फिफ्टी है। तो प्रॉफिट होने की वजह से क्या होता है, शेयर होल्डर्स फंड बढ़ जाता है। और यहीं पे अगर मैं बोलूं कि हमने सौ रुपये से क्या किया, बिजनेस स्टार्ट किया, फिर हमने हंड्रेड रुपीज़ का क्या किया, स्टॉक परचेज कर लिया, ठीक है। फिर इस स्टॉक को हम लोगों ने क्या किया, वापस सेल कर दिया एटी रुपीज़ में। तो हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक क्या हुआ, एटी रुपीज़ में सोल्ड आउट हुआ, तो ट्वेंटी का क्या हुआ, लॉस हो गया। तो यहाँ पे बात करें तो प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस हो गया। अब सोचो अगर ये कंपनी अभी लिक्विडेट हो जाए तो शेयर होल्डर्स के लिए अवेलेबल अमाउंट कितना है, एटी है। तो लॉस बेसिकली, लॉस बेसिकली उस कैपिटल को रिप्रेजेंट करता है जो कैपिटल लॉस्ट हो गई।
तो आप इस चीज को समझो कि अगर ये कंपनी आज अगर लिक्विडेट हो जाए तो शेयर होल्डर्स के लिए जो अमाउंट अवेलेबल है वो कितना है, 80 है। अगर मान लो 10 शेयर्स 10 रुपीज वाले हैं, जस्ट फॉर एग्जांपल 10 शेयर्स 10 रुपीज वाले, और अभी कंपनी लिक्विडेट हो जाए तो क्या होगा पता है, 80 रुपीज अवेलेबल है कंपनी के 10 शेयर्स के लिए। इसका मतलब रिफंड पर शेयर जो होगा वो कितना होगा, 8 रुपीज होगा। तो पेड अप कैपिटल 10 है और मिलेगा कितना, 8, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि इनका कैपिटल क्या हो गया, लॉस्ट हो गया। तो प्रॉफिट होने से क्या होता है, प्रॉफिट होने से क्या होता है, कैपिटल अप्रिशिएट होती है, शेयर होल्डर्स का जो क्लेम है वो बढ़ता है, और वहीं लॉस होने से क्या होता है, कैपिटल लॉस्ट हो जाती है। तो इंटरनल RECONSTRUCTION में क्या करना होता है, अगर एक कंपनी को बहुत ज़्यादा हैवी लॉसेज हो जाए, एक कंपनी को बहुत ज़्यादा हैवी लॉसेज अगर हो जाते हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि कंपनी के पास दो ही ऑप्शन है, या तो कंपनी बंद हो जाए, लिक्विडेट हो जाए, या कंपनी अपना बिजनेस किसी दूसरी कंपनी को सेल आउट कर दे, या कंपनी इंस्टेंट प्रॉफिट अरेंज करके अपने लॉसेस को क्या करे, रिटर्न ऑफ कर दे। तो जैसे मान लो एक कंपनी की बैलेंस शीट में फिक्स एसेट्स 100 है, करंट एसेट्स 50 है, और इनका प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस है 50 रुपीज। ये एक जनरल फॉर्मेट हो गया। इधर आपकी शेयर कैपिटल है और एक्सटर्नल लायबिलिटीज है, ठीक है। तो 200 में से मान लेते हैं कि 180 आपकी कैपिटल है और 20 की एक्सटर्नल लायबिलिटीज है। अभी सोचो कि ये कंपनी का कैपिटल देखो कितना है, 180 है, ठीक है, और इधर साफ दिख रहा है कि प्रॉफिट एंड लॉस में लॉस कितना है, 50 है। इसका मतलब इनकी 50 रुपीस की कैपिटल क्या हो गई, लॉस्ट हो गई। तो internal RECONSTRUCTION which is also known as capital reduction, तो अपन क्या बोलते हैं कि जितनी कैपिटल लॉस्ट हो गई वो बिजनेस से क्या करो, हटा दो, उस कैपिटल को आप क्या करो, कम कर दो। Therefore this, uh, chapter is also known as capital reduction. तो अपने को इंटरनल RECONSTRUCTION में क्या करना है, ये जो 50 रुपीस का लॉस हुआ है ना, इस लॉस को रिटर्न ऑफ करने के लिए वी रिक्वायर इंस्टेंट प्रॉफिट। हमको इस लॉस को रिटर्न ऑफ करने के लिए क्या चाहिए, प्रॉफिट चाहिए। तो अपन लोग ट्रेडिंग करके तो प्रॉफिट कमा नहीं सकते इतना जल्दी से कि मैं गुड्स परचेज करूं, सेल करूं, मुझे इतना प्रॉफिट हो जाए कि हम लॉस को रिटर्न ऑफ कर दें। तो अपने को इंटरनल RECONSTRUCTION में क्या करना है, इस लॉस को रिटर्न ऑफ करना है, और लॉस को रिटर्न ऑफ करने के लिए वी रिक्वायर प्रॉफिट्स। अब प्रॉफिट इंस्टेंट कहां से आएगा, या तो आप एसेट्स की वैल्यू को इंक्रीज करो तो प्रॉफिट अरेंज होगा, या आप लायबिलिटीज की वैल्यू को क्या क-, लायबिलिटीज को कम करोगे तो प्रॉफिट अरेंज होगा। तो इंटरनल RECONSTRUCTION में क्या होता है, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है वो एक RECONSTRUCTION स्कीम बनाते हैं।
वो सबसे पहले ये देखते हैं कि हमको कितने लॉसेस रिटर्न ऑफ करने के लिए कितना प्रॉफिट चाहिए। मान लो आपके 10 लाख के लॉसेस हैं, तो इसका मतलब 10 लाख के लॉसेस रिटर्न ऑफ करने के लिए we require profit of rupees 10 lakhs. अब वो 10 लाख का प्रॉफिट कहाँ से आएगा? तो डायरेक्टर्स देख लेते हैं कि वो कौन-कौन सी एसेट्स की वैल्यू को बढ़ा के प्रॉफिट अरेंज कर सकते हैं या कौन-कौन सी लायबिलिटीज को कम करके प्रॉफिट वो अरेंज कर सकते हैं। और फिर उसके बाद क्या होता है, RECONSTRUCTION स्कीम बनती है। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या करते हैं, पहले लिस्ट आउट कर लेते हैं कि कौन-कौन से लॉसेज हैं जो रिटर्न ऑफ करने हैं और उनको रिटर्न ऑफ करने के लिए प्रॉफिट कहां-कहां से अरेंज होगा। और ये इस चैप्टर में मेन पर्पस रहता है। तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, शेयर होल्डर्स की है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, शेयर होल्डर्स की है, कि वो क्योंकि जितना लॉस हुआ है उतनी उनकी कैपिटल क्या होगी, लॉस्ट हो गई। तो सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज है वो शेयर होल्डर्स की कि वो अपना क्लेम कम करें, जितनी कैपिटल उनकी लॉस्ट हो गई वो क्लेम वो क्या करें, सेक्रीफाइस कर दे। क्यों? क्योंकि आज कंपनी अगर लिक्विडेट भी होगी तो यही होगा। अगर मान लो कंपनी के 10 शेयर्स हैं और कंपनी के, कंपनी के 10 शेयर्स 18 पेड अप हैं, ठीक है। अब सोचो आज अगर कंपनी लिक्विडेट भी हो जाती है इन्हीं वैल्यूज पे तो 150 टोटल रियलाइज होगा, उसमें से 20 आपको क्या होगा, एक्सटर्नल लायबिलिटीज का पेमेंट करना पड़ेगा। तो amount available for share holder कितना है, 130 है, और 130 डिवाइड बाय 10 शेयर्स करें तो पर शेयर कितना पाती आएगा, पर शेयर कितना हिस्से में आएगा, पर शेयर होल्डर कितना, 13 रुपए। अब देखो इन्होंने पेमेंट कितना किया था, 18, इन्होंने कंपनी को पेमेंट कितना किया, 18। पर अगर आज कंपनी लिक्विडेट भी हो जाए तो पर शेयर, शेयर होल्डर्स को कितना मिलेगा, 13। इसका मतलब इनकी 5 रुपीज पर शेयर जो कैपिटल है वो क्या हो गई, लॉस्ट हो गई। 5 रुपीज पर शेयर कैपिटल क्या हो गई, लॉस हो गई। अब आप शेयर होल्डर्स को बुला के या तो बोल दो कि भाई हम कंपनी बंद कर रहे हैं और कंपनी बंद करेंगे तो आपको पर शेयर 13 रुपीज मिल जाएंगे, और या आपको लगता है कि इस, इसको कंटिन्यू करके फ्यूचर में प्रॉफिट कमाया जा सकता है, अर्न किया जा सकता है, तो जितनी कैपिटल आपकी लॉस्ट हो गई है वो आप सेक्रीफाइस कर दो, उससे प्रॉफिट अरेंज होगा और उस प्रॉफिट से हम लोग क्या करेंगे, लॉस को रिटर्न ऑफ करके फिर कंपनी को कंटिन्यू कर देंगे। तो ये बेसिक पर्पस रहता है, समझ में आया। तो सबसे पहले अगर हम लोग कैपिटल की बात करें तो जर्नल एंट्रीज जो इंटरनल RECONSTRUCTION से रिलेटेड रहती है उसमें सबसे पहले जो एंट्रीज रहती है वो रहती है शेयर कैपिटल से रिलेटेड। अब शेयर कैपिटल में जनरली क्या होता है, तीन चीजें होती है, कंसोलिडेशन होता है, सब डिवीजन होता है और रिडक्शन इन कैपिटल होता है। ये इस चैप्टर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कंसोलिडेशन का मतलब क्या होता है? कंसोलिडेशन का मतलब होता है जैसे आपकी बैलेंस शीट में 1000 शेयर्स हैं at the rate of 10 each, तो टोटल पेड अप अमाउंट कितना है बैलेंस शीट में, समझ रहे हो? अगर बैलेंस शीट में 1000 शेयर्स एट the rate of 10 है तो टोटल पेड अप अमाउंट कितना है, 100 है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है पता है कि सबके पास टेन टेन रुपीज वाले शेयर्स है कितने, 1000। अब कंसोलिडेशन का मतलब क्या होता है? कंसोलिडेशन मतलब ये हो गया कि हम लोग छुट्टे देके बंदे ले लें, कंसोलिडेशन, कंसोलिडेट करना। तो अगर कंपनी ये चाहे कि भाई हम तो दस रुपए वाले शेयर्स को क्या कर रहे हैं, सौ रुपए में कंसोलिडेट कर रहे हैं, तो जिनके भी पास टेन टेन रुपीस के टेन शेयर्स है वो लेके बदले में कंपनी उनको क्या करेगी, एक शेयर दे देगी सौ रुपए वाला। This is known as consolidation. तो कंसोलिडेशन में क्या होगा पता है, टेन थाउजेंड रुपीस का पेड अप कैपिटल क्या होगा, हंड्रेड रुपीस पर शेयर में अगर आप डिवाइड करोगे तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने रह जाएँगे, हंड्रेड। तो जो कंपनी के थाउजेंड शेयर्स थे वो कंसोलिडेट होके क्या होंगे, हंड्रेड शेयर्स हो जाएँगे। तो फिर इसके बाद में आप क्या लिख सकते हो यहाँ पे, hundred shares at the rate of hundred के हिसाब से कितना हो गया, टेन थाउजेंड। तो कंसोलिडेशन मतलब क्या हुआ, छोटे छोटे शेयर्स को मिला के एक बड़ा शेयर इशू करना, that is consolidation. ठीक है, तो कंसोलिडेशन से कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होता है। क्यों? विजुलाइज करो, आप टेन टेन रुपीस के टेन शेयर ले रहे हो और वापस वन शेयर दे रहे हो आप हंड्रेड रुपीस का, तो इससे कंपनी को कोई प्रॉफिट लॉस नहीं हुआ है। ये बिल्कुल वैसा ही है कि टेन टेन रुपीस के टेन नोट लेके हमने क्या किया, सामने वाले को हंड्रेड टेन टेन रुपीस के टेन नोट्स लेके हमने क्या किया, सामने वाले को हंड्रेड रुपीस का वन नोट दे दिया, तो इससे हमको कोई प्रॉफिट लॉस नहीं हुआ। तो बेसिकली कंसोलिडेशन में क्या होता है, कंसोलिडेशन में छोटी फेस वैल्यू के जो शेयर्स हैं वो बड़ी फेस वैल्यू में क्या होते हैं, कन्वर्ट हो जाते हैं। तो अपन प्रैक्टिकली भी सोचे तो हम लोग शेयर होल्डर से क्या करेंगे, टेन टेन रुपीज वाले शेयर्स लेके उनको हंड्रेड रुपीज का शेयर वापस क्या करते हैं, इशू कर देते हैं। तो कंसोलिडेशन में क्या होता है, पुरानी फेस वैल्यू के शेयर कैंसिल होके उनकी जगह क्या होते हैं, नई फेस वैल्यू के शेयर्स इशू हो जाते हैं। तो नॉर्मली एंट्री क्या होती है, equity share capital of equity share capital of rupees ten to equity share capital of rupees hundred, मेरे इस एग्जाम्पल में। तो जैसे ये एग्जाम्पल देख सकते हैं, ten thousand equity share of ten each. अब देखो ten thousand equity share of ten each मतलब आपका पेड अप अमाउंट कितना हो गया, one lakh. Each are consolidated into equity share of fifty each. इसको आप फिफ्टी से डिवाइड करो तो आपको पता चलेगा कि अब आपके टू थाउजेंड शेयर्स रह गए। तो ten thousand shares are consolidated into two thousand shares of rupees fifty each. तो अब इसमें क्या होगा, टेन टेन रुपीज वाले शेयर्स लेके उसकी जगह आपको फिफ्टी रुपीज का शेयर्स क्या होगा, इशू करना पड़ेगा। तो आप एंट्री क्या कर सकते हैं, equity share capital of rupees ten each, क्योंकि ये कैंसिल हो रहा है, to equity share capital of rupees fifty each. समझ में आया?
और narration being 10,000 equity share of rupees, uh, 10 each are consolidated into 2,000 equity share of rupees 50 each. समझ में आया? एक होता है सब डिवीजन, ये ज्यादा काम आता है। सब डिवीजन में क्या होता है, जैसे कंपनी के शेयर्स का फेस वैल्यू 100 है, अब कंपनी क्या हो गई, लॉस मेकिंग कंपनी हो गई, तो कंपनी फेस वैल्यू से एक लिमिट, अब कंपनी डिस्काउंट पे तो शेयर इशू कर नहीं सकती है, तो 100 रुपए का फेस वैल्यू का शेयर है तो 100 रुपए पे इशू करना पड़ेगा, एट पार भी इशू करेंगे तो, सुन रहे हो, और एट पार इशू होगा तो किसी को भी इन्वेस्ट करने के लिए क्या होगा पता है, 100 रुपीज का पेमेंट करना पड़ेगा। अब कंपनी अगर लॉस मेकिंग है तो हो सकता है कि, अ, 100 रुपए पर शेयर कोई पेमेंट ना करे, तो कंपनी अपने शेयर्स को क्या करती है, सब डिवाइड कर देती है। सब डिवाइड करने का मतलब क्या हुआ कि एक बड़ी फेस वैल्यू के शेयर्स को छोटी-छोटी फेस वैल्यू के शेयर्स में कन्वर्ट करना, मतलब, अ, बड़ा नोट लेके उसकी जगह अपने को क्या करना है, छोटे-छोटे नोट देने। समझ में आया? तो सब डिवीजन में क्या होता है, नंबर ऑफ शेयर्स क्या होते हैं, बढ़ जाते हैं। तो वही है, ओल्ड फेस वैल्यू वाले शेयर कैंसिल होंगे और नई फेस वैल्यू वाले शेयर्स क्या होंगे, इश्यू हो जाएँगे। तो आप एंट्री कर सकते हो equity share capital of old face value account debit to equity share capital of new face value. अब ध्यान रखो, कंसोलिडेट करोगे तो नंबर ऑफ शेयर्स कम हो जाएँगे, paid up amount will remain same. Sub divide, sub divide करोगे ना तो नंबर ऑफ शेयर्स क्या होंगे, बढ़ जाएँगे, but the total, but the paid up amount will remain same. तो इस केस में जैसे ये एग्जांपल देख सकते हैं, 20,000 equity share of 10 each, 20,000 share of rupees 10 each, मतलब पेड अप कितना हो गया, 2 lakh, are sub divided into equity share of rupees 2 each, और इनको अपन क्या कर रहे हैं, 2 ईच में कन्वर्ट कर रहे हैं, मतलब क्या हुआ, 1 लाख शेयर्स में कन्वर्ट हो गए। 10 रुपए वाले शेयर को लेके टू टू रुपीस के शेयर इशू करोगे तो एक के बदले 5 शेयर इशू करने पड़ेंगे, तो 20,000 के बदले क्या होगा, 1 लाख शेयर इशू करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, 10 रुपीस वाला शेयर कैंसिल होके 2 वाला शेयर क्या होगा, इशू हो जाएगा। तो equity share capital of rupees 10 each, 2 lakh, to equity share capital of rupees 2 each, 2 lakh. और यहाँ एंट्री हो जाएगी being 20,000 equity share of, uh, being 20,000 equity share of rupees 10 are subdivided into 1 lakh equity share of rupees 2 each. तो हमेशा ध्यान रखना, सब डिवीजन से नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाते हैं, पेड अप वैल्यू वही रहती है, और कंसोलिडेशन से नंबर ऑफ शेयर्स क्या होते हैं, कम हो जाते हैं, पर इससे कभी कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होगा। और एक होता है कैपिटल रिडक्शन। कैपिटल रिडक्शन ये सबसे ज्यादा होता है। तो कैपिटल रिडक्शन में जैसे मैंने आपको बोला, ये बैलेंस शीट मैंने आपको दी थी, एक छोटा सा बैलेंस शीट अपन ने बनाया था, क्या बोला था? Fix hundred, fix capital, sorry fix assets hundred, current assets fifty और प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस था कितना? फिफ्टी। ठीक है, इधर आपकी कैपिटल है टेन शेयर इंटू फिफ्टीन के हिसाब से वन फिफ्टी और बाकी तुम्हारी एक्सटर्नल लायबिलिटीज है फिफ्टी। अब यहाँ पे देखो फिफ्टी रुपीस का क्या लॉस है, और लॉस बेसिकली उस कैपिटल को रिप्रेजेंट करता है जो लॉस्ट हो गई। तो यूँ देखा जाए तो फिफ्टी रुपीस का लॉस है और उनको अगर टेन शेयर्स में डिवाइड किया जाए तो पर शेयर लॉस कितना हो गया? फाइव। तो आप अपने इक्विटी शेयर होल्डर्स को क्या बोल सकते हो कि जो तुमने fifteen rupees shares, fifteen rupees paid up वाला जो शेयर ले रखा है, टेन शेयर्स है, फिफ्टीन रुपीज पेड अप है, तो आप शेयर होल्डर्स को क्या बोलो कि आपने कंपनी को जो फिफ्टीन रुपीज दे रखे हैं उसमें से टेन रुपी, फाइव रुपीज तो लॉस्ट हो गए। तो आप, आप कंपनी, आप शेयर होल्डर्स को क्या बोल सकते हो कि आप अपना पंद्रह रुपए वाला शेयर दो और उसकी जगह क्या करो, दस रुपए वाला शेयर लो। तो समझना मेरी बात, कंसोलिडेशन में क्या होता है, कंसोलिडेशन में क्या होता है कि नंबर ऑफ शेयर्स जो है वो कम हो जाते हैं, सब डिवीजन में नंबर ऑफ शेयर्स क्या होते हैं, बढ़ जाते हैं। पर जब भी कैपिटल रिडक्शन होता है तो number of share will remain same, number of share same रहेंगे, बस उनका पेड अप अमाउंट क्या होता है, कम हो जाता है। तो लॉजिकली समझो, फिफ्टी रुपीज का लॉस है टेन शेयर पे, इसका मतलब पर शेयर लॉस कितना है, फाइव। और जो समझदार है समझ सकते हैं कि पर शेयर लॉस फाइव है, इसका मतलब क्या हुआ कि फिफ्टीन रुपीज की कैपिटल में से आपकी फाइव रुपीज की कैपिटल क्या हो गई, लॉस्ट हो गई। तो आप शेयर होल्डर्स की मीटिंग बुला के क्या बोलोगे कि जो तुमने कंपनी को पंद्रह पंद्रह रुपए दिए थे, अब उसमें से कंपनी के पास क्या हुआ, टेन टेन रुपीज रह गए। तो अपन शेयर होल्डर्स को क्या बोल सकते हैं कि आप फिफ्टीन रुपीज वाला शेयर हमको वापस दे दो, हम आपको उसकी जगह दस रुपए वाला शेयर क्या करेंगे, इशू कर देंगे। तो एक के बदले एक ही शेयर इशू होता है, पर हम लोग पंद्रह रुपए वाला शेयर ले रहे हैं, सरेंडर करवा रहे हैं, और उसकी जगह क्या कर रहे हैं, दस रुपए वाला शेयर हम लोग क्या कर रहे हैं, इशू कर रहे हैं। This is known as capital reduction by issuing new share. मैंने क्या किया, नए शेयर इशू कर दिए। तो इस केस में मैं अगर बात करूँ तो पंद्रह रुपए वाले शेयर्स कैंसिल होके उनकी जगह तुमको क्या करना पड़ेगा, पांच रुपए कम के, मतलब दस रुपए वाले शेयर्स इशू करने पड़ेंगे, और यहाँ पे कंपनी को फाइव रुपीज का क्या होगा, प्रॉफिट होगा। ठीक है, और जैसा आप जानते हैं कि कैपिटल रिडक्शन में हम लोग क्या करते हैं, जो भी प्रॉफिट हमारा इकट्ठा होता है, जो भी प्रॉफिट हम अक्यूमुलेट करते हैं, वो हम लोग कैपिटल रिडक्शन अकाउंट में क्या करते हैं, क्रेडिट करते जाते हैं। तो अपने को पता चल जाता है कि कितना प्रॉफिट हमारा क्रेडिट हुआ है, और फिर उस कैपिटल रिडक्शन अकाउंट को यूज करके हम लोग अपने लॉसेस को क्या करते हैं, रिटर्न ऑफ कर देते हैं। समझ में आया? तो यहाँ पे इस एग्जाम्पल में क्या होगा, ये कैपिटल रिडक्शन है, रिडक्शन इन कैपिटल, देखो reduction in capital with change in face value of share. With change in face value of share मतलब हमने पंद्रह रुपए वाले शेयर सरेंडर करवाए और फिर उनको टेन रुपीज वाले शेयर्स क्या किए, इशू किए। कंपनी बन के सोचो कि शेयर होल्डर्स ने फिफ्टीन रुपीज सरेंडर किए और उनमें से हम लोगों ने वापस नए क्या किए, टेन रुपीज के शेयर्स दिए, तो फाइव रुपीज का अपने को क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया, that will be transfer to capital reduction account. तो यहाँ पे फिर इस केस में हम लोग एंट्री क्या करते हैं, शेयर कैपिटल। जैसे मेरे एग्जाम्पल में बात करूँ तो फिफ्टीन रुपीज वाला शेयर कैंसिल होके दस रुपए वाला शेयर वापस री इश्यू हो रहा है, तो share capital of rupees, share capital of rupees fifteen each account debit to share capital of rupees ten each to capital reduction. पर शेयर फाइव रुपीज क्या होगा, कैपिटल रिडक्शन में चला जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखना, कंसोलिडेशन में नंबर ऑफ शेयर्स कम हो जाते हैं but the total paid up capital will remain same. Sub division में नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाते हैं but the total capital will remain same. Capital reduction में नंबर ऑफ शेयर्स चेंज नहीं होते हैं, number of shares will remain same, बस होगा क्या, उनका पेड अप अमाउंट क्या होता है, कम हो जाता है। और एक तरीका यह भी होता है, reduction in capital without changing the face value of share. Without changing the face value of share मतलब हम लोग क्या बोल रहे हैं, हम शेयर होल्डर्स को क्या बोल रहे हैं कि यार वो जो, अ, तुम लोगों ने फिफ्टीन रुपीज दिए थे उसके बदले में जो हमने शेयर सर्टिफिकेट दिया था, अब उसमें से हमारे पास टेन ही है। तो आप ये मानो कि पंद्रह रुपए का शेयर है पर आपने कंपनी को टेन ही पे किए, तो इसमें ना तो शेयर होल्डर कोई शेयर सरेंडर करेगा ना हमको उसको कोई नया शेयर देंगे। कंपनी क्या करेगी, फाइव रुपीज पर शेयर सीधा ही कम कर देगी। तो, तो फिफ्टीन का शेयर फिफ्टीन का ही रहेगा। बस शेयर होल्डर्स को क्या बोलेंगे कि तुम ये मत मानो कि तुमने पंद्रह दिया, तुम ये मानो कि तुमने दस ही दिया है। फेस वैल्यू पंद्रह है पर आज तक तुमने कंपनी को कितना दिया, टेन दिया, तो शेयर्स क्या होगा, पार्टली पेड अप में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसको इन फ्यूचर कंपनी वापस क्या कर सकती, कॉल कर सकती। इसीलिए ये रेयर केस में होता है, पता चल जाता है क्वेश्चन देखने से कि फेस वैल्यू चेंज हुई है नहीं हुई है। तो अगर फेस वैल्यू चेंज होगी तो ये एंट्री होती है, share capital of old face value account debit to share capital of new face value to capital reduction. और बिना, बिना फेस वैल्यू, बिना, आ, नए शेयर इश्यू किए, सुन रहे हो, without change in face value, बिना नए शेयर इश्यू किए अगर आप कैपिटल रिडक्शन करते हैं तो सीधी एंट्री होती है share capital account debit to capital reduction. तो मेरे एग्जाम्पल में फाइव रुपीज पर शेयर से ये एंट्री हो जाएगी, तो जितने शेयर्स होंगे उससे ये एंट्री हो जाएगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट यही एंट्रीज होती है। तो कैपिटल से related we have four entries, consolidation, sub division, ठीक है, उसके बाद में रिडक्शन इन कैपिटल बहुत इंपॉर्टेंट है, बाय चेंजिंग फेस वैल्यू और विदाउट चेंजिंग फेस वैल्यू, ठीक है। उसके बाद कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं वो डिबेंचर होल्डर्स या एक्सटर्नल लाइबिलिटीज हैं, उनको भी कह सकते हैं कि वो अपनी लाइबिलिटीज सेक्रीफाइस करें।
कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं वो डिबेंचर होल्डर्स या जो एक्सटर्नल लाइबिलिटीज है उनसे रिक्वेस्ट कर सकती हैं कि वो अपनी लाइबिलिटीज सेक्रीफाइस करें, ताकि उससे कंपनी को क्या होगा, प्रॉफिट इकट्ठा होगा। उस प्रॉफिट को यूज करके भी कंपनी क्या कर सकती है, अपने लॉसेस रिटर्न ऑफ कर सकती है। तो अगर जैसे डिबेंचर होल्डर्स एग्री हो जाएं कि भाई हमारे टेन परसेंट डिबेंचर वन लाख के हैं, आप उसकी जगह हमको फिफ्टीन परसेंट डिबेंचर दे दो नाइन्टी थाउजेंड के। क्या बोला मैंने? डिबेंचर होल्डर्स क्या बोल रहे हैं कि भाई हमारे पास टेन परसेंट डिबेंचर वन लाख के हैं, ठीक है, उसको रख के आप हमको क्या करो फिफ्टीन परसेंट न्यू डिबेंचर दे दो नाइन्टी थाउजेंड के। तो दस हजार का जो उनका लाइबिलिटीज कम हुआ वो इंटरेस्ट से उन्होंने क्या किया, कवर अप कर लिया। तो इस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, ओल्ड डिबेंचर कैंसिल कर दो, old debenture account debit to new debenture, अगर कोई पेमेंट कैश में हो रहा है तो टू कैश, और जो भी सेक्रीफाइस होगा वो कहां चला जाएगा, कैपिटल रिडक्शन में चला जाएगा। तो ध्यान रखना, जब भी कोई प्रॉफिट होता है तो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट क्या होता है, क्रेडिट होता है। जब भी कोई प्रॉफिट होता है तो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट क्या होता है, क्रेडिट होता है। और लॉसेस को रिटर्न ऑफ करते समय क्या होता है, लॉसेस को रिटर्न ऑफ करते समय क्या होता है, लॉसेस को रिटर्न ऑफ करते समय क्या होता है, कैपिटल रिडक्शन कम हो जाता है। समझ में आया? उसके बाद में देखो, अगर जैसे आउटस्टैंडिंग डिबेंचर इंटरेस्ट है उसका पेमेंट हो रहा है, अब जैसे टेन थाउजेंड का डिबेंचर इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग है और डिबेंचर होल्डर्स बोल रहे हैं हमको तो सेवन थाउजेंड पेमेंट कर दो, तो जितना आप कम पेमेंट करोगे वो आपके लिए क्या है, प्रॉफिट है। तो आप एंट्री कर सकते हैं outstanding debenture, outstanding debenture interest account debit to cash to capital reduction, जितना कम पेमेंट किया। समझ में आया? उसके बाद में, अ, जैसे डिबेंचर होल्डर्स ने अपने, अपना क्लेम सेक्रीफाइस किया, डिबेंचर इंटरेस्ट सेक्रीफाइस किया, वैसे ही क्या हो सकता है, क्रेडिटर्स भी लमसम पेमेंट पे हो सकता है कि अपना कोई अमाउंट क्या करे, सेक्रीफाइस कर दे। तो आप एंट्री कर सकते हैं creditors account debit to cash to capital reduction. जैसे टेन थाउजेंड के क्रेडिटर्स हैं, क्रेडिटर्स कह रहे हैं इन, अभी हमको इंस्टेंट पेमेंट कर दो नौ हजार रुपए, तो टेन थाउजेंड में से नौ पेमेंट किया तो एक क्या हुआ, कैपिटल रिडक्शन हो गया। या ऐसा भी हो सकता है कि बैलेंस शीट में क्रेडिटर्स हैं टेन थाउजेंड और वो कह रहे हैं कि हमको आप सिक्स मंथ के अंदर अंदर अगर पेमेंट करते हो तो आप नौ हजार पेमेंट कर देना। तो हम अभी पेमेंट नहीं कर रहे, पर वो क्या कह रहे हैं कि अगर आप सिक्स मंथ के अंदर पेमेंट करते हो तो हमारा क्लेम आप नौ हजार का पेमेंट कर देना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अभी पेमेंट नहीं हो रहा है, पर क्रेडिटर्स ने अपना क्लेम वन थाउजेंड से क्या किया, सेक्रीफाइस कर दिया। तो उस केस में एंट्री ऐसे भी हो सकती है, creditors account debit to capital reduction. अगर बिना पेमेंट के ही क्रेडिटर्स अपना क्लेम सेक्रीफाइस करें तो क्रेडिटर्स का क्रेडिट बैलेंस होता है, कम करने के लिए आप एंट्री क्या कर सकते हैं, creditors account debit to capital reduction. और पेमेंट के साथ होता है तो creditors account debit to cash, और जो पेमेंट कम किया वो कैपिटल रिडक्शन में चला जाएगा। समझ में आप? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज, अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज मतलब जो बैलेंस शीट के बाहर है, जिसको अभी तक हम लोगों ने रिकॉर्ड नहीं किया। तो अगर अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज है और वो सेक्रीफाइस होती है अब देखो, जैसे ये बैलेंस शीट है, इस बैलेंस शीट के नीचे लिखा हुआ है कंटींजेंट लायबिलिटीज, ठीक है, और कंटींजेंट लायबिलिटीज में क्या है, लायबिलिटीज अगेंस्ट क्लेम है वन थाउजेंड। बैलेंस शीट के नीचे लिखा हुआ है कंटींजेंट लायबिलिटीज, और क्या कंटींजेंट लायबिलिटीज है, क्लेम फॉर रुपीज थाउजेंड। अब ये बैलेंस शीट के बाहर है, मतलब बुक्स में नहीं है, इसको अभी तक हमने लायबिलिटीज मान ही नहीं रखा है। और क्वेश्चन बोलता है कि ये क्लेम जिसका भी था उसने इस क्लेम को क्या किया, सेक्रीफाइस कर दिया। मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो ये मेरी लायबिलिटीज थी नहीं, और अगर जो मेरी लायबिलिटीज नहीं है अगर वो कोई सेक्रीफाइस भी कर देगा तो मुझे कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होगा। तो बहुत अच्छे से ध्यान रखना, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज जो बैलेंस शीट के बाहर है अभी तक रिकॉर्डेड नहीं है, अगर वो कोई सेक्रीफाइस करता है तो उससे मुझे कोई भी प्रॉफिट लॉस नहीं होता है। लेकिन अगर मैंने अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज का पेमेंट किया, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज मतलब ये बुक्स में लायबिलिटीज जीरो है, और फिर अगर मुझे इसका थाउजेंड रुपीज का भी पेमेंट करना पड़ रहा है तो वन थाउजेंड रुपीज मेरे लिए क्या है, लॉस है। तो अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज अगर सेक्रीफाइस होती है तो उसकी कोई एंट्री नहीं होती है, लेकिन अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज अगर पेमेंट होती है तो वो लॉस है और उसकी एंट्री होती है capital reduction account debit to cash, उसकी एंट्री होगी capital reduction account debit to cash. जैसे बैलेंस शीट के नीचे लिखा हुआ है कंटींजेंट लायबिलिटीज है, क्लेम कितना टेन थाउजेंड, और क्वेश्चन बोलता है कि साहब ये, आ, जो क्लेम एक्सपेक्टेड है कितना एक्सपेक्टेड है, आठ हजार का क्लेम एक्सपेक्टेड है, तो दस हजार में से दो हजार तो सेक्रीफाइस हो गया, तो इसके लिए तो नो एंट्री, लेकिन एट थाउजेंड का जो पेमेंट करना पड़ रहा है ये लॉस है, और इसके लिए आप एंट्री करोगे capital reduction account debit to cash, क्योंकि कोई भी लॉस अगर होगा तो वो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट में क्या होगा, डेबिट होगा। तो मुझे क्या लगता है पता है, देखो रिकॉर्डेड लायबिलिटीज, रिकॉर्डेड लायबिलिटीज मतलब क्या हुआ, जो लायबिलिटीज बैलेंस शीट के अंदर है। रिकॉर्डेड लायबिलिटीज मतलब liabilities appear in balance sheet. अब रिकॉर्डेड लायबिलिटीज में कोई सेक्रीफाइस करता है ना तो प्रॉफिट होता है, और रिकॉर्डेड लायबिलिटीज का पेमेंट होता है तो नो प्रॉफिट लॉस। जैसे बैलेंस शीट में क्रेडिटर्स हैं टेन थाउजेंड, और क्वेश्चन बोल रहा है कि क्रेडिटर्स को इमीडिएटली पेमेंट करना है टेन थाउजेंड का पूरा का पूरा, तो इस केस में अगर मेरे टेन थाउजेंड के क्रेडिटर्स हैं और मैं टेन थाउजेंड का पेमेंट कर रहा हूं तो मुझे कोई प्रॉफिट लॉस नहीं है, मैं एंट्री क्या कर सकता हूं, creditors account debit to cash.
लेकिन अगर क्रेडिटर्स कह दे कि भाई हमको टेन थाउजेंड में से काम करो, आपको बहुत लॉस हो रहे हैं, आप हमको एट थाउजेंड में लमसम पेमेंट कर दो, तो यहाँ पे क्या होगा, टू कैश एट थाउजेंड, और जो सेक्रीफाइस किया वो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट में चला जाएगा। तो ये चीज हमेशा ध्यान रखना कि रिकॉर्डेड लायबिलिटीज अगर कोई सेक्रीफाइस करता है तो वो प्रॉफिट होता है and that will be credited to capital reduction account. लेकिन अगर रिकॉर्डेड लायबिलिटीज का पेमेंट होता है तो एंट्री तो होगी पर उसमें कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होगा। और इसी के अगेंस्ट में अगर मैं अनरिकॉर्डेड की बात करूं, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज जो बैलेंस शीट के बाहर है, अगर वो कोई सेक्रीफाइस करता है तो नो प्रॉफिट लॉस और नो एंट्री, ना तो कोई प्रॉफिट लॉस होगा और ना ही उसकी कोई एंट्री करने की जरूरत है। समझ में आया? वेट, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगर समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो। अगर अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी सेक्रीफाइस होती है तो no profit loss and no entry, कुछ नहीं होता है। पर अगर अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज का पेमेंट होता है तो वो आपके लिए क्या है, लॉस है, और एंट्री होती है capital reduction account debit to cash. तो ये बेसिकली डिफरेंस होता है रिकॉर्डेड लायबिलिटीज में और अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज में, ठीक है। ओके, अगर किसी भी तरह का कोई रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंसेस पेमेंट हुआ है तो वो हमारे लिए क्या है, लॉस है। क्या एंट्री कर सकते हैं अपन, capital reduction account debit to cash, capital reduction account debit to cash. अब जैसे increase in value of assets, अगर किसी एसेट्स की वैल्यू को इंक्रीज करते हैं तो आप खुद ही सोचो एसेट्स की वैल्यू को इंक्रीज करने के लिए क्या होगा, एसेट्स अकाउंट डेबिट, और वो उससे जो प्रॉफिट क्रिएट हुआ है वो क्या होगा, कैपिटल रिडक्शन में चला जाएगा। तो increase in value of assets के लिए एंट्री क्या होती है, capital reduction account debit to, sorry assets account debit to capital reduction. और अगर मान लो decrease in value of assets है, क्यों? क्योंकि ए एस टेन के अकॉर्डिंग आप पर्टिकुलर किसी एक एसेट्स को रिवैल्यूट नहीं कर सकते, उस ग्रुप ऑफ एसेट्स को क्या होता है, रिवैल्यूट करना पड़ता है। जैसे मशीन्स रिवैल्यूट कर रहे हो तो सारी मशीन रिवैल्यूड होती है, तो हो सकता है किसी की वैल्यू बढ़ रही हो, किसी की वैल्यू कम हो रही हो। तो अगर किसी एसेट्स का वैल्यू क्या हो जाए, कम हो जाए, तो वो लॉस है, तो आप एंट्री कर सकते हैं capital reduction account debit to assets. इसी तरह से सारे कहां कहां से प्रॉफिट्स अरेंज किए, कैपिटल रिडक्शन से प्रॉफिट अरेंज किया, डिबेंचर होल्डर से प्रॉफिट अरेंज किया, और, अ, डिबेंचर होल्डर्स के अलावा तुम्हारे क्रेडिटर्स से, अ, बैंक लोन, एक्सटर्नल लायबिलिटीज जो भी, उनसे अपन ने प्रॉफिट अरेंज किया। अब उस प्रॉफिट से अपने को लॉसेस को क्या होता है, रिटर्न ऑफ करना होता है। To written off losses and fictitious assets like goodwill, patents and copyright, ये फिक्टिशियस आपका, sorry, uh, to written off losses and fictitious asset. Fictitious assets मतलब अपना, uh, underwriters commission not written off, इस तरह के discount on issue not written off, और intangible assets like goodwill, patent, copyright, अगर वो वैल्यूलेस हो गए तो उनको भी क्या होगा, रिटर्न ऑफ करना पड़ेगा। तो सोचो इन सब का डेबिट बैलेंस होता है, तो इनको रिटर्न ऑफ करने के लिए आपको क्या होगा, क्रेडिट करना पड़ेगा। तो आप इस केस में एंट्री क्या कर सकते हैं, capital reduction account debit to losses. और सारे लॉसेस रिटर्न ऑफ करने के बाद, सारे लॉसेस रिटर्न ऑफ करने के बाद अगर कैपिटल रिडक्शन में कोई बैलेंस बचता है, जैसे ये अपना कैपिटल रिडक्शन अकाउंट है, वन लाख रुपीस का प्रॉफिट इकट्ठा हुआ, टोटल आपने नाइन्टी थाउजेंड का ही क्या किया, नाइन्टी थाउजेंड का ही लॉसेस रिटर्न ऑफ किया ना बच्चों, तो ये जो टेन थाउजेंड का अमाउंट बचेगा वो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाएगा। तो बैलेंस अगर कैपिटल रिडक्शन में कोई भी बैलेंस बचता है तो वो क्या होता है बेटा, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाता है और हम लोग उसकी एंट्री क्या कर सकते हैं, capital reduction account debit to capital reserve, capital reduction account debit to capital reserve. और बहुत सी बार ऐसा भी होता है कि हमारे प्रॉफिट्स अरेंज हुए नाइन्टी थाउजेंड और losses to be written off कितने, वन लाख। तो बहुत सी बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि हमारे पास इंटरनल RECONSTRUCTION स्टार्ट करते समय ऑलरेडी बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में क्या होता है, कैपिटल रिजर्व होता है। तो that capital reserve we can use for writing off losses. तो अगर मान लो ऐसा हो क्या कि आपने प्रॉफिट इकट्ठा कितना किया, नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है, और लॉसेस कितने रिटर्न ऑफ करने हैं, वन लाख। और अगर आपके पास कोई रिजर्व अवेलेबल है, general reserve, PNL, capital reserve कोई अवेलेबल है, तो वो अमाउंट आप यहां पे क्या कर सकते हो, ट्रांसफर कर सकते हो। फिर उस केस में एंट्री ऐसे होती है, reserve account debit to capital reduction. ऐसे एग्जाम में दो तीन बार क्वेश्चन आए। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि प्रॉफिट्स इकट्ठा कम हो और हमारे पास पुराने कोई भी रिजर्व्स अवेलेबल ना हो, तो फिर उसके बाद में क्या होता है, हमको प्रोपोर्शनेट लॉस रिटर्न ऑफ करना पड़ता है। जैसे ये अपना कैपिटल रिडक्शन अकाउंट है, इसमें टोटल जो प्रॉफिट्स कैपिटल से या डिबेंचर होल्डर्स से या क्रेडिटर्स से जो आए वो कितने आए, टेन थाउजेंड। और हमको दो लॉसेस रिटर्न ऑफ करने हैं, पीएनएल और गुडविल। और पीएनएल का जो अमाउंट है ना वो एट थाउजेंड है, प्रॉफिट एंड लॉस का जो अमाउंट है वो एट थाउजेंड है, और गुडविल का जो अमाउंट है वो कितना है, फोर थाउजेंड है।
अब देखो मेरे पास प्रॉफिट्स हैं कितने, टेन थाउजेंड, और प्रॉफिट एंड लॉस और गुडविल दोनों मिला के अमाउंट कितना है, बारह हजार का अमाउंट हमारे पास क्या है, अवेलेबल है। तो आप क्या कर सकते हो पता है, इसको पीएनएल और गुडविल में रिटर्न ऑफ करने के लिए आप एट इस टू फोर में यूज कर सकते हो। एट इस टू फोर मतलब two is to one, two third और वन थर्ड। तो टू थर्ड और वन थर्ड में निकालें तो सिक्स सिक्स सेवन समथिंग तो कुछ इसमें से पीएनएल रिटर्न ऑफ हो जाएगा और ट्रिपल थ्री समथिंग क्या होगा, गुडविल रिटर्न ऑफ हो जाएगा। तो फिर आप जब बैलेंस शीट बनाओगे तो कुछ अमाउंट आपका पीएनएल और गुडविल का वहां पे आएगा। हालांकि ऐसा कभी एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं आया, पर फिर भी हाँ एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन जरूर आया है। कैसा कि मेरे प्रॉफिट्स अरेंज कितने हुए नाइंटी, लॉस रिटर्न ऑफ कितना करना है वन लाख, और ऑलरेडी वी हैव रिजर्व, हमारे पास जनरल रिजर्व या पीएनएल या कैपिटल रिजर्व ऑलरेडी है, तो वो आप क्या कर सकते हो, कैपिटल रिडक्शन में ट्रांसफर कर सकते हो। तो जैसा मैंने बोला उस केस में एंट्री क्या होती है, reserve account debit to capital reduction. और अगर आपके कैपिटल रिडक्शन में सरप्लस प्रॉफिट बच जाए तो वो फिर क्या होता है, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाता है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट क्या है कि रिकंस्ट्रक्शन के बाद जब कंपनी बैलेंस शीट बनाती है तो कंपनी को अपने नेम के साथ में क्या करना पड़ता है, एंड रिड्यूस वर्ड यूज करना पड़ता है। जैसे X limited and reduce, balance sheet of X limited and reduce, ताकि एंड यूजर को पता चल जाए कि ये कंपनी जो है वो इंटरनली क्या हुई है, रिकंस्ट्रक्ट हुई है। समझ में आया? और बैलेंस शीट के अंदर या नोट्स के अंदर अपने को रिड्यूस हुआ हुआ अमाउंट शो करना पड़ता है। जैसे फिक्स एसेट वन लाख का था, ट्वेंटी थाउजेंड आपने रिटर्न ऑफ किया, कम किया, तो नोट्स अकाउंट्स में लिखना पड़ता है fix assets one lakh less reduce under reconstruction scheme twenty thousand, और फिर आउटर कॉलम में कितना आता है, एटी थाउजेंड आता है। इस तरह से आपको शो करना पड़ता है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही ईजी है, कंपैरेटिव अमालगमेशन बहुत ईजी है। और हमेशा ध्यान रखो अपने को क्वेश्चन में बैलेंस शीट गिवन होती है, ठीक है, आपको क्वेश्चन में बैलेंस शीट गिवन होती है। तो मुझे क्या लगता है पता है, हर, हर जर्नल एंट्री के बाद उस जर्नल एंट्री का इफेक्ट जो है ना वो बैलेंस शीट के आइटम पे प्लस माइनस कर दो। जैसे क्रेडिटर्स को पेमेंट किया, creditors account debit to cash, creditors account debit to cash, तो बैलेंस शीट में जो क्रेडिटर्स है उसमें से वो अमाउंट क्या करो, माइनस दिखा दो, और कैश में से उतना ही अमाउंट क्या करो, माइनस दिखा दो, ताकि क्वेश्चन कंप्लीट होते ही जब आपको बैलेंस शीट बनानी पड़े तो प्रॉब्लम नहीं है। समझे, हर एंट्री का बैलेंस शीट आइटम पे एसेट्स या लायबिलिटीज के पे इंडिविजुअली इफेक्ट आप प्लस माइनस कर लो, ताकि जब बाद में बैलेंस शीट बनानी पड़े तो आपको प्रॉब्लम नहीं है। ये सबसे ईजीएस्ट वे होता है इस तरह के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का, और आप कैपिटल रिडक्शन अकाउंट जो है वो साथ-साथ बना सकते हो। इसी में एक कॉन्सेप्ट और होता है शेयर सरेंडर का।
शेयर सरेंडर का एक कॉन्सेप्ट और होता है, एक मिनट। देखो ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और सबसे अच्छी बात क्या है पता है कि एग्जाम में इससे रिलेटेड जो है ना वो सिर्फ एक ही पैटर्न का क्वेश्चन बार-बार आया। तो शेयर सरेंडर के कॉन्सेप्ट में हम लोग क्या बोलते हैं, जैसे ये बैलेंस शीट है, ठीक है, इस बैलेंस शीट में 10,000 शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच है, तो कितनी हो गई कैपिटल, 1 लाख। जनरली हम लोग क्या बोलते हैं शेयर होल्डर्स को कि भाई हम तुम्हारा जो 10 रुपीज वाला शेयर है वो लेके तुमको उसके बदले में 5 रुपए वाला शेयर देंगे, मतलब 50% रिडक्शन कर दिया। समझे क्या बोला? नॉर्मली क्वेश्चंस में अपन क्या बोलते हैं शेयर होल्डर्स को कि आप अपना 10 रुपीज वाला शेयर दे दो, हम उसके अगेंस्ट में आपको 5 रुपीज वाला शेयर इश्यू कर देंगे, मतलब 50% कैपिटल क्या हुई, सरेंडर करवा दी। अब क्या होता है कि शेयर सरेंडर में हम क्या बोलते हैं, जैसे मान लो तुम्हारे पास 2 शेयर्स हैं टेन टेन रुपीस के, तुम्हारे पास क्या है, तुम्हारे पास 2 शेयर्स हैं at the rate of 10। Normal questions में अपन क्या बोलते हैं कि कंपनी क्या बोलती है, भाई तुम इन ये कंपनी को दे दो, कंपनी इनके बदले में 2 शेयर्स 5 रुपीस वाले दे देगी। तो तुम्हारे पास पहले 20 रुपए के शेयर्स थे, बाद में तुम्हारे पास क्या हो गए, 10 रुपीस के शेयर्स हो गए। शेयर सरेंडर में कंपनी क्या बोलती है कि तुम पुराना शेयर दोगे, हम नया शेयर देंगे, एक काम करो कि तुम अपने 2 रुपीस वाले, तू, तुम्हारे पास जो 2 शेयर्स है ना उसमें से एक शेयर कंपनी को सरेंडर कर दो। तो इस केस में क्या होगा, तुम्हारे पास 2 शेयर्स एट the rate of 10 वाले 20 थे, तो कंपनी ने तुमको क्या बोला कि 50% कैपिटल कम करनी है ना, तो आप अपने 50% शेयर सरेंडर कर दो, जिसके बदले में कंपनी आपको कुछ भी नहीं देगी। तो शेयर सरेंडर करवाने का मतलब क्या हुआ कि इसमें से अपन क्या करेंगे, एक शेयर सरेंडर करा देंगे, ठीक है, और तुम्हारे पास 1 शेयर रह जाएगा 10 रुपीज वाला 10 का, तो एक ही बात है उस केस में। तो जनरली क्या होता है, हम लोग, अ, शेयर होल्डर्स से शेयर्स क्या करते हैं, सरेंडर करा देते हैं, ठीक है। तो शेयर सरेंडर कराते हैं तो शेयर कैपिटल क्या होती है बताओ, अगर आप शेयर होल्डर से शेयर सरेंडर करवाओगे तो क्या होगा, तुम्हारी इश्यूड कैपिटल बढ़ेगी या कम होगी, क्या होगी, कम होगी ना। तो जब शेयर सरेंडर होते हैं ना, शेयर सरेंडर, तो at the time of share surrender, for share surrender by existing share holder, तो एंट्री क्या होती है पता है, share capital account debit to share surrender account.
Share capital account debit to share surrender account with the face value of share surrender. समझ लो, याद कर लो, जैसा भी आपको ठीक लगे। तो आप एंट्री क्या कर सकते हैं, share capital account debit to share surrender with the face value of shares surrender. समझ में आया? तो इससे क्या हो गया, ये अपने को पता चलता है हाँ भाई इतने शेयर्स क्या हुए, सरेंडर हुए। फिर इन सरेंडर किए हुए शेयर्स को कंपनी क्या करती है, क्रेडिटर्स या डिबेंचर होल्डर्स को रीपेमेंट में यूज करती है। तो उससे क्या होता है, कंपनी को नए शेयर इशू नहीं करने पड़ते। तो जो शेयर होल्डर्स से शेयर सरेंडर करवाए उससे कंपनी क्या करती है, जो एग्जिस्टिंग तुम्हारे क्रेडिटर्स हैं या डिबेंचर होल्डर्स हैं उनको पेमेंट कर देती है। समझ में आया? तो उससे क्या होता है, जब आप सरेंडर किए हुए शेयर्स को यूज करके क्रेडिटर्स या डिबेंचर होल्डर्स को पेमेंट करोगे तो क्या होगा, शेयर वापस इश्यू हो जाएँगे। आपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से जब शेयर सरेंडर करवाए तो इश्यूड कैपिटल कम हो गई, हमने एंट्री क्या की, share surrender account debit to, sorry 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 sorry, existing share holder से जब शेयर सरेंडर करवाए तो इश्यूड कैपिटल क्या हुई, कम हो गई, तो हमने एंट्री की share capital account debit to share surrender. अब वो कैपिटल कंपनी अपने क्रेडिटर्स या डिबेंचर होल्डर्स को रीपेमेंट में क्या करती है, यूज करती है। तो जब ये शेयर्स वापस से क्या होते हैं, रीइश्यू होते हैं, तो ये एंट्री क्या होती है, रिवर्स हो जाती है। तो जैसे क्रेडिटर्स को आपने पेमेंट करने के लिए क्या किए, सरेंडर किए हुए शेयर्स में से आपने शेयर इश्यू किए, तो बच्चों आपके सरेंडर किए हुए शेयर्स क्या होंगे, कम हो जाएँगे। तो जो अकाउंट आपने यहाँ क्रेडिट किया था वो वापस क्या होगा, डेबिट हो जाएगा। तो यहाँ पे एंट्री क्या होती है, share surrender account debit to share capital with the face value of shares issued. अब सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि जैसे वन लाख के क्रेडिटर्स हैं, है ना, उनको रीपेमेंट करने के लिए हम लोगों ने क्या किए, सरेंडर किए हुए शेयर्स वापस से इशू कर दिए। तो आपने एंट्री क्या की, share surrender account debit to share capital. अब क्रेडिटर्स तो पेमेंट हो चुके हैं पर अभी भी वो बुक्स के अंदर ही हैं। तो जिन एक्सटर्नल लायबिलिटीज का, जिन एक्सटर्नल लायबिलिटीज का पेमेंट आप शेयर सरेंडर से कर चुके हो, उसकी एंट्री में वो एक्सटर्नल लायबिलिटीज कम नहीं हुई, तो उन एक्सटर्नल लायबिलिटीज को आपको क्या होगा, कैपिटल रिडक्शन में डालना पड़ेगा। तो नेक्स्ट एंट्री क्या होती है, amount of external liabilities. Amount of external liabilities मतलब क्रेडिटर्स, डिबेंचर होल्डर जो भी है, which are paid by issuing surrender share is transfer to capital reduction account. तो हम लोग एंट्री क्या करते हैं, external liabilities account debit to capital reduction, external liabilities account debit to capital reduction. और फिर जब सारे सरेंडर किए हुए शेयर्स में से आपने री इशू कर दिए, फिर भी अगर कोई सरेंडर किया हुआ शेयर्स बच जाता है तो कंपनी के लिए क्या है, प्रॉफिट है। और शेयर सरेंडर अकाउंट का जो बैलेंस है वो क्या होगा, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है। और उस केस में एंट्री क्या होती है, share surrender account debit to capital reduction.
देखो ये एक कंपनी की बैलेंस शीट है जिसमें कैपिटल है वन लाख और क्रेडिटर्स कितने हैं पचास हजार के, और इधर सन्ड्री एसेट्स है वन लाख की और पीएनएल का बैलेंस है कितना फिफ्टी थाउजेंड। हमने क्या बोला शेयर होल्डर्स को कि तुम तुम्हारे फिफ्टी परसेंट शेयर सरेंडर कर दो, हम उससे क्रेडिटर्स को रीपेमेंट कर देंगे। तो पहली क्या एंट्री हुई जब शेयर सरेंडर हुआ तो शेयर सरेंडर होने से कैपिटल कम होती है, हमने एंट्री कर दी equity share capital account debit to share surrender, equity share capital account debit to share surrender fifty thousand, ठीक है। या हमने बोला सिक्सटी परसेंट शेयर सरेंडर करो, तो अपन ने सिक्सटी परसेंट शेयर सरेंडर करा दिया, मतलब ये एंट्री अपन ने किससे कर दी सिक्सटी थाउजेंड से। तो इस अकाउंट से अपने को पता चल रहा है कि हमारे पास सरेंडर किए हुए शेयर्स कितने सिक्सटी थाउजेंड है। अब इसमें से फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स हमने क्रेडिटर्स को इशू करके पेमेंट करा दिया। तो जब आप शेयर सरेंडर कराते हो तो ये एंट्री होती है, वापस री इशू होंगे तो ये एंट्री क्या होती है रिवर्स हो जाती है। तो साठ हजार में से पचास हजार के शेयर्स क्रेडिटर्स को दे दिए रीपेमेंट में कि भाई तो हम तुमको पेमेंट कर रहे हैं शेयर्स इशू करके, और हमने एंट्री कर दी share surrender account debit to share capital. तो अब बताओ फर्स्ट एंट्री से क्या हुआ, फर्स्ट एंट्री से आपकी कैपिटल सिक्सटी थाउजेंड से कम हो गई, कितनी रह गई फोर्टी। और फिर हमने शेयर सरेंडर से पचास हजार का पेमेंट वापस किसको कर दिया, क्रेडिटर्स को कर दिया। समझो देखो ठीक रहेगा। तो आप एंट्री कर रहे हैं share surrender account debit to share capital, just, just reverse entry होगी शेयर सरेंडर की, तो एंट्री होगी share share surrender account debit to share capital, और ये कैपिटल फोर्टी से वापस कितनी होगी नाइन्टी हो गई। अब जिसको समझ में आ रहा है आप अपने क्रेडिटर्स को पेमेंट कर चुके हो, पर ये क्रेडिटर्स को पेमेंट की एंट्री में क्रेडिटर्स तो कहीं कम हुए ही नहीं। तो जिस एक्सटर्नल लायबिलिटीज का पेमेंट, जिस एक्सटर्नल लायबिलिटीज का पेमेंट आप कर चुके हो वो एक्सटर्नल लायबिलिटीज तो अब है ही नहीं। तो थर्ड एंट्री में क्या करते हैं, जिन एक्सटर्नल लायबिलिटीज को आपने शेयर सरेंडर से पेमेंट किया उन एक्सटर्नल लायबिलिटीज का अमाउंट क्या करते हैं, कैपिटल रिडक्शन में ट्रांसफर करते हैं। तो आप एंट्री कर सकते हैं creditors account debit to capital reduction, fifty thousand का आपने पेमेंट किया। और अब देखो टोटल शेयर सरेंडर कितने हुए सिक्सटी थाउजेंड, टोटल शेयर सरेंडर कितने हुए सिक्सटी, उसमें से री इशू कितने हुए फिफ्टी, टेन थाउजेंड के शेयर सरेंडर किए पर अब वो री इशू नहीं होंगे, तो आप शेयर सरेंडर का जो बैलेंस है ना वो भी कैपिटल रिडक्शन में डाल दो। तो आप एंट्री कर सकते हो share surrender account debit to capital reduction, और ये एंट्री आप कितने से कर सकते हो टेन थाउजेंड से। अब जिसको समझ में आ रहा है सोचो, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट में एक तो गया पचास हजार क्रेडिटर वाला, एक गया शेयर सरेंडर वाला टेन थाउजेंड। अब आपका लॉस रिटर्न ऑफ करना है तो आप एंट्री कर दो capital reduction account debit to PNL पचास हजार, ठीक है। इससे प्रॉफिट एंड लॉस खत्म, क्रेडिटर्स खत्म, और जो टेन थाउजेंड का बैलेंस बच रहा है वो आप कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर दो। तो तुम्हारी बैलेंस शीट में यहाँ पे क्या होगा, कैपिटल रिजर्व आ जाएगा टेन थाउजेंड। तो मेरे हिसाब से कैपिटल नाइन्टी, ठीक है, share capital ninety, capital reserve ten, total कितना हो गया वन लाख, और इधर से भी कितना हो गया वन लाख। तो शेयर सरेंडर देखो समझ में आता है तो ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं। शेयर सरेंडर से रिलेटेड फोर एंट्रीज होती है। पहला, जब शेयर सरेंडर करवाते हो बहुत ईजी है, जब आप शेयर सरेंडर कराते हो तो उससे शेयर कैपिटल कम हो जाती है, आप एंट्री कर सकते हो share capital account debit to share surrender, okay. फिर वो जो शेयर सरेंडर कराए उनका यूज होता है एक्सटर्नल लायबिलिटीज को पेमेंट करने में, तो वो वापस क्या होते हैं, इश्यू हो जाते हैं। तो जब वो वापस इश्यू होंगे तो शेयर कैपिटल क्रेडिट होगा, तो फर्स्ट एंट्री रिवर्स हो जाती है, एंट्री होती है share surrender account debit to share capital, समझ में आया। और फिर सेकेंड एंट्री में जिन एक्सटर्नल लायबिलिटीज को सरेंडर किए हुए शेयर्स इशू करके पेमेंट हुआ, तो वो एक्सटर्नल लायबिलिटीज तो पेड हो गई पर वो अभी भी बुक्स के अंदर है। तो थर्ड एंट्री में जिन एक्सटर्नल लायबिलिटीज को हम पेमेंट कर चुके हैं उनको हम लोग बुक्स में से क्या करते हैं, हटा देते हैं और उनकी एंट्री करते हैं external liabilities account debit to capital reduction. और फोर्थ एंट्री क्या होती है, फोर्थ एंट्री होती है अगर सरेंडर, अगर शेयर सरेंडर अकाउंट में कोई बैलेंस बचता है तो that will be transfer to capital reduction account, और एंट्री हो जाती है share surrender account debit to capital reduction account, समझ में आया। तो एक, एक क्विक REVISION है और ये उन्हीं को समझ में आ सकता है जिसने पहले ये चैप्टर पढ़ा हुआ है, कि होप कि आपने ये चैप्टर पढ़ा हुआ है और ये रिवीजन आपके लिए क्या होगा, यूजफुल होगा। ठीक है बेटा, ये इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का एक कॉन्सेप्चुअल रिवीजन है, समझ में आया। तो जर्नल एंट्रीज अपन ने बात की थी, शेयर कैपिटल में से रिलेटेड बात की, डिबेंचर होल्डर से रिलेटेड बात की, क्रेडिटर्स से रिलेटेड बात की, एक्सपेंसेस से रिलेटेड बात की। ये कॉन्सेप्ट, ये मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगता है कि अगर रिकॉर्डेड लायबिलिटीज का, अगर रिकॉर्डेड लायबिलिटीज सेक्रीफाइस होती है तो प्रॉफिट होता है, और रिकॉर्डेड लायबिलिटीज का जब पेमेंट होता है तो एंट्री तो होती है पर उसमें कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होता है, इसलिए उसमें उस एंट्री में कैपिटल रिडक्शन यूज नहीं होता है। लेकिन अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज जो बैलेंस शीट के बाहर है, जो लायबिलिटीज है ही नहीं, अगर वो सेक्रीफाइस होती है ना तो प्रॉफिट लॉस नहीं होता है, लेकिन अगर उसका पेमेंट होता है तो लॉस होता है, जिसकी एंट्री होती है capital reduction account debit to cash, या जिस भी मोड में क्या हो रहा है, पेमेंट हो रहा है। समझ में आया? ठीक है बेटा, होप कि ये रिवीजन आपके लिए हेल्पफुल होगा, और अगर हो तो बताना जरूर। ठीक है बेटा, चलो bye bye, take care, all the best.